Hello everyone, ed-STAT को आप सबके स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर हम general characteristics and classifications of mammals के बारे में बात करेंगे। आपने सभी मामाल्स के बारे में पता होगा आप सबको कि मामाल्स हम सब हमारे जो एनवायरनमेंट्स होता है ना, जैसे आपने देखे होंगे गाय वगैरह देखे होंगे, वो मामाल्स में आते हैं। यानी कि जितने ऑर्गेनिज्म जिसके पास मामारी ग्लैंड प्रेजेंट होता है वो सारे आ जाते हैं आपकी मामाल्स के अंदर। आपकी जो मामाल्स के एक ग्रुप्स होता है, जैसे आपने देखा होगा कंगारू जो कि ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, स्पेसिफिक रीजन्स में होता है। तो ये सारे चीज़ें हमने कहीं ना कहीं देखा होगा, ठीक ना। हम खुद ही क्या होते हैं, हम मामाल होते हैं। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम मामाल्स की जनरल Characteristics के बारे में बात करेंगे और उनमें उनका क्या special characteristics होता है, उनकी Classifications क्या होता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले देखिए कि स्टडी ऑफ मामल को हम मामोलॉजी कहते हैं। मामल्स आपको एवरी पॉसिबल हैबिटेट के अंदर दिखने को मिलेगा, यानी कि चाहे तो ये पोलर एरिया, यानी कि जहाँ पर बर्फ़ गिर रहा है तो ठीक है ना, पोलर एरिया में आपको देखने को मिलेगा, ये नॉर्थ पोल हो गया, साउथ पोल हो गया। टेम्परेट एरिया यानी कि जो हाई टेम्परेचर टेम्परेट एरिया यहाँ पे दिखने को मिलेगा आपको। पानी के अंदर देखने को मिलेगा जो व्हेल होते हैं, ठीक है ना, ये सारे क्या होते हैं, वो मामल्स के अंदर ही आ जाएंगे, ठीक है ना। सी का हो गया, व्हेल हो गया, ब्लू व्हेल हमने जिसको आपको पता होगा तो, और उड़ने वाले भी होते हैं, ठीक है, जैसे चमगादड़ हो गया, बैट हम जिसको कहते हैं, वो भी क्या है आपकी मामल की कैटेगरी के अंदर आ जाएंगे। मामल्स आर हेयर क्लेड, यानी कि उनकी बॉडी के ऊपर एक हेयर देखने को मिलेगा, ठीक है, बॉडी में आपको हेयर देखने को मिलेगा, हेयर क्लेड होता है, वार्म ब्लडेड होता है। वार्म ब्लडेड की मतलब होता है कि बॉडी टेम्परेचर जो होता है वो एनवायरनमेंट टेम्परेचर लेस या ज़्यादा होने से ये चेंज नहीं होता है, बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। इनके केस में बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। ब्रीदिंग यदि बात करेंगे, ये एयर ब्रीदिंग होता है, यानी कि लंग्स के थ्रू रेस्पिरेशन करेगा। चाहे जो सिटासियंस मामल्स होते हैं, यानी कि ऐसा मामल जो पानी में रह रही हैं, तो वो भी लंग्स में सांस लेते हैं, ऐसा नहीं कि उनमें गिल्स होगा, नहीं, ठीक है। विविपारस होते हैं, यानी कि बच्चा पैदा करते हैं। एक मामल में एक एक्सेप्शन होते हैं जो प्रोटोथेरियंस होते हैं। प्रोटोथेरियंस जो होते हैं, echidna जो वगैरह, वो आपकी ओविपारस देखने को मिलेगा, क्योंकि अपवाद तो रहेगा, ठीक है ना। लेकिन prototheria को छोड़ने के बाद बाकी जितने भी होते हैं वो विविपारस होते हैं। और ये टेट्रापोड होते हैं, चार पैरों वाले, ठीक है। Mammals are showing the great diversity, सारे एरिया में आपको देखने को मिलेगा, एयर में देखने को मिलेगा, वाटर में देखने को मिलेगा, लैंड में आपको तो देखने को ही मिलेगा, ठीक है। अच्छा, यदि हम बॉडी टेम्परेचर की बात करेंगे, वो वार्म ब्लडेड होते हैं। पूरा का पूरा animal kingdom के अंदर आपको बर्ड्स एंड मामल्स जो होते हैं वार्म ब्लडेड देखने को मिलेगा। बाकी जो होते हैं ना कोल्ड, मतलब कि कोल्ड ब्लडेड होते हैं, उनका बॉडी टेम्परेचर फ्लक्चुएट करता रहता है। लेकिन ह्यूमन एंड बर्ड्स, ठीक है ना, यानी कि मामल एंड बर्ड्स जो होते हैं वार्म ब्लडेड होते हैं, उनकी बॉडी टेम्परेचर जो होता है वो कांस्टेंट रहता है with irrespective of change in environmental temperature. Environmental temperature कुछ भी हो, बॉडी टेम्परेचर उनकी क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। और बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट करने के लिए उनकी केस में क्या होता है, हाई मेटाबॉलिक रेट भी पाया जाता है। क्यों? क्योंकि बॉडी टेम्परेचर को कांस्टेंट रखने के लिए उन एनर्जी की ज़रूरत होगा, तो इसलिए उसको ज़्यादा खाना जो होता है कंज्यूम करना पड़ेगा। बॉडी फॉर्म की यदि हम बात करेंगे, आपको बॉडी में क्या क्या चीज़ें देखने को मिलेगा। मान लीजिए ह्यूमन हो गया, ठीक है, एक तो हेड वाला हिस्सा रहेगा, एक तो नेक वाला हिस्सा रहेगा और एक ट्रंक जहाँ पे बेली चेस्ट वगैरह आ जाता है, और टेल। ह्यूमन के केस में टेल एब्सेंट है, लेकिन ज़्यादातर जो रहता है हमारे जो टेल बनाने में कॉकिक्स बोन तो है, वहाँ पर टेल जो है ना एब्सेंट है, लेकिन ज़्यादातर एनिमल में आपको टेल देखने को मिलेगा। मामल्स जो होते हैं ट्रू सिलम होते हैं। ट्रू सिलम यानी कि बॉडी कैविटी, ये अपने सिलम के बारे में आपको पता होगा। जैसे कि मान लीजिए ये डाइजेस्टिव सिस्टम्स रहा है और ये बॉडी है ना, बॉडी ये आपको रहेगा, इसके बीच में जो कैविटी रहता है वो मेजोडर्म से यदि बनी रहेगा, बना रहेगा तो हम उसको ट्रू सिलम कहेंगे। ह्यूमन के केस में यदि हम बात करेंगे क्या क्या जो चार सिलम प्रेजेंट होता है, क्या क्या देखे हैं। हार्ट एक कैविटी के अंदर रहता है जिसको हम बोलते हैं पेरिकार्डियल कैविटी। दो लंग्स है इसलिए दो कैविटी, ठीक है ना, उसको प्लूरल कैविटी कहते हैं। ये वन, ये टू, थ्री हो गया, और हमारे जो एब्डोमेन एरिया होता है ये फोर हो गया। चार कैविटी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट बात करेंगे अपेंडेजेस के बारे में। अपेंडेजेस यानी कि लेग के बारे में बात करेंगे। हमारे जो है ना हैंड, जैसे फोर लिम्ब हो गया हाथ वाला, हैंड लिम्ब हो गया लेग वाला, और वहीं पे आपको देखने को मिलेगा क्या, पेंटाडोक्टाइल लिम्स। इस तरीके से पांच, जैसे फिंगर हो गया, पैरों में क्या होता है, टोज होता है, ठीक है। अच्छा, तो हॉर्नी क्लॉ एंड नेल, जैसे हमारे केस में नेल होता है तो इसलिए क्लॉ एंड, जैसे आपने टाइगर वगैरह या कैट वगैरह देखे होंगे उनमें इस तरीके से क्लॉ रहता है, ठीक है ना। नेल हुप रहता है, हुप हम किसको कहते हैं, गाय वगैरह की जो लेग में जो ब्लैक ब्लैक कलर की होता है ना, वही हुप होता है। स्किन जो होता है, हमारे स्किन में ग्लैंड प्रेजेंट होता है, इसलिए हम उसको ग्लैंडुलर कहते हैं। It covered by horny epidermal exoskeleton of hair, उसमें हेयर प्रेजेंट होता है। हेयर पाया जाना भी मामल को एक कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। हालांकि जो वाटर में जो मामल्स रहते हैं यानी कि सिटेसेंस होते हैं उनमें हेयर नहीं है, ना कि बराबर होता है, लेकिन हेयर भी एक कैरेक्टरिस्टिक्स है। पहला कैरेक्टरिस्टिक्स जो एक्सक्लूसिवली होता है that is the mammary gland, इसलिए तो मामा मामाल्स हम कहते हैं, mama related to the मामरी ग्लैंड, ठीक है। अच्छा, तो जो सिटासियंस होते हैं यानी कि पानी में रहने वाले जो mammalis होते हैं उनके स्किन के नीचे एक फैट के लेयर होता है, उसको हम ब्लबर बोलते हैं, ठीक है। ब्लबर जो होता है उनकी बॉडी में हीट कंजर्वेशन के लिए वो तो हेल्प करेगा, पहला चीज़। दूसरा चीज़ वो आता है कि वाटर एब्जॉर्प्शन में, मतलब कि वाटर को मेंटेन करने में हेल्प करेगा, क्योंकि व्हेल वगैरह जो होते हैं समुंदर में पाया जाता है एंड समुंदर की वाटर जो होता है वो क्या है, साल्टी है, सलाइन वाटर होता है, वो वाटर को कंज्यूम नहीं करते हैं, तो वहाँ पर जो फैट से जो डाइजेस्ट होने के बाद जो वाटर निकलता है उसको ही कंज्यूम करते हैं, समझ रहे हो ना। Skin has multi cellular gland होता है। क्या क्या ग्लैंड पाया जाता है, देखिए एक तो स्वेट रहेगा पसीना निकालने के लिए, सुडोरिफेरस ग्लैंड हम कहते हैं। स्वेट जो होता है वो भी बॉडी स्वेट ग्लैंड जो होता है, जब स्वेट निकल जाएगा एक कूलिंग इफेक्ट होता है, जिस वजह से बॉडी टेम्परेचर मेंटेन रहता है। गर्मियों के दिन में ज़्यादा स्वेटिंग होता है ना, क्यों? क्योंकि बाहर की टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, इसलिए बॉडी क्या करता है कुछ वाटर रिलीज कर देता है ताकि जो आउटसाइड जो रहेगा वो कूल रहेगा, कूलिंग इफेक्ट के लिए। ऑयल ग्लैंड, सेबासियस ग्लैंड हम उसको कहते हैं। ज़्यादातर जो पिंपल्स होता है ना, ऑयल ग्लैंड के अंदर जो उसके जो एक्सक्रीट आउट हो जाता है वो पिंपल्स की फॉर्म में होता है, वही ऑयल ग्लैंड सेबासियस ग्लैंड कहते हैं। कान के अंदर जो एक स्टिकी चिपचिपा सब्सटेंसेस ऐसे निकलता है जिसको हम बोलते हैं क्या, वैक्स, सेरुमिनस होता है। एंड मिल्क ग्लैंड जो कि मामरी ग्लैंड होता है, और ये तो क्या है, mammalis की निशान है। Sweat produced by sweat gland cools the body, it get overheated to skin, help to thermoregulation, यानी कि टेम्परेचर को रेगुलेट करने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट बात करेंगे एंडोस्केलेटन। बॉडी को बॉडी को बनाने के लिए जो अंदर में जो स्केलेटन होता है वो ऑसिफाइड होता है, यानी कि बोन में प्रेजेंट बोन पाया जाता है। कुछ ऐसा हिस्सा होता है जहाँ पर आपको कार्टिलेज देखने को मिलेगा। जो स्कॉल होता है यानी कि जो ब्रेन जिसके अंदर रहता है, वहाँ पे ऑसिपिटल कंडाइल आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा, दो होता है, इसलिए हम उसको डाई कंडाइलिक कहते हैं। और डाई कंडाइलिक होने की वजह से फ्री रोटेशंस नहीं हो पाता है, हम चाहे इतने तक मूव करेंगे नहीं तो ऐसे। बाढ़ में आपने देखे होंगे वो 360 डिग्री इस तरीके से रोटेट कर लेते हैं। हमारे जो मूवमेंट होता है पूरा का पूरा हेड वाला हिस्सा फेस देखिए, कोई भी ऐसा मूवेबल बोन नहीं है, सिर्फ जो लोअर जो होता है ना वही मूव करता है, अपर पार्ट कभी भी मूव नहीं करता, ये फिक्स रहता है, लोअर पार्ट जो होता है वही मूव करता है। एंड जो नेक रीजन होता है, नेक रीजन है ना, यदि अपने वर्टिब्रल कलम की बात करोगे, जैसे ये नेक रीजन हो गया, इसको हम सर्वाइकल वर्टिब्रा कहते हैं। आगे की ओर थोरैक्स होता है, मतलब चेस्ट हिस्सा है, पीछे साइड में सर्वाइकल थोरैक्स। आगे की ओर जो बेली वाला हिस्सा रहेगा उसके पीछे साइड में वर्टिब्रल कलम को हम लुम्बर कहते हैं। उसके बाद सैक्रल आएगा, उसके बाद कॉकिक्स आएगा। जो सर्वाइकल वर्टिब्रा होता है ज़्यादातर मैक्सिमम मैमल में, मतलब कि सारे मैमल आप बोल सकते हो, एक्सेप्शन एक दो है, ठीक है, एक्सेप्शन वो याद रखना है आपको, सेवन देखने को मिलेगा। चाहे वो जिराफ की, जिराफ क्यों ना हो, जिराफ इतना उनका लंबे गर्दन होता है, ठीक है ना, लेकिन इतने लंबे गर्दन होने के बावजूद भी उनमें जो हड्डियां हैं कितना है, जो जो है ना सेवन है।
उनकी जो हड्डियों के बीच में गैप ज़्यादा है, कार्टिलेज बड़े बड़े रहता है, लेकिन वो सेवन ही है। सिर्फ और सिर्फ सी काउ होता है जो पानी में रहने वाले mammalis होता है, उनका सेवन नहीं है। बाकी मैक्सिमम केस में आपको सेवन ही सर्वाइकल वर्टिब्रा देखने को मिलेगा। ये एक क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। सैक्रल वर्टिब्रा जो होते हैं, लुम्बर, लुम्बर के बाद सैक्रल होता है, वो क्या है, फ्यूज हुआ है, जिसको हम सिनसैक्रम बोलते हैं। लॉन्ग बोन्स have हाबर्सन कैनाल। जो लॉन्ग बोन्स होते हैं, यानी कि जैसे हमारे लेग की बोन हो गया, ठीक है, लेग ये पाए जाना, लॉन्ग बोन में हाबर्सन कैनाल पाए जाना एक मामालियन Characteristics होता है। और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिए, हाबर्सन कैनाल की प्रेजेंट होना मामालियन Characteristics होता है इस तरीके से, क्योंकि लॉन्ग बोन को ब्लड, नर्व सप्लाई वगैरह रहता है, ये इस तरीके से कैनाल बनाएगा। दो हाबर्सन कैनाल जो ज्वाइन होता है उसको हम फोल्कमैन कैनाल कहते हैं। आपको हाबर्सन कैनाल याद रखना है, जो कि मैमालियन बोन की Characteristics फीचर होता है। और मैमालियन बोन के अंदर, लॉन्ग बोन के अंदर आपको बोन मैरो देखने को मिलेगा, और जहीं जहाँ पे आपका ब्लड सेल्स बनता है, rbc, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट वगैरह, ठीक है। अच्छा, फिर बात करेंगे डाइजेस्टिव सिस्टम्स के बारे में। दिखने, डाइजेस्टिव सिस्टम देखने से पहले एक बात आपके लिए है कि अभी आपने ed-STAT की जो एप्लीकेशन है आप प्ले स्टोर पर डाउनलोड कर सकते हो, अवेलेबल हो गया है। और यहाँ पे आपको पीडीएफ वगैरह, ठीक है, मिल जाएगा। और मैक्सिमम जो लॉन्ग वीडियो होता है मैं वहीं पे डालूँगी, वो फ्री में आप एक्सेस कर सकते हो। और पेड बैचेस जो होता है, यानी कि आप यदि एक साल के लिए, ठीक है ना, क्योंकि देखिए हम क्या सोचते हैं, अभी हम फर्स्ट ईयर है तो फर्स्ट ईयर की जितना पढ़ाई कर रहे हैं उतना ही हमको पढ़ना है, सेकेंड ईयर हम नहीं पढ़ सकते हैं या थर्ड ईयर के पार्ट हम नहीं पढ़ सकते जो सब्जेक्ट है, ऐसा नहीं है। आप अपनी लिमिट को इंक्रीज़ कीजिए, समझ रहे हो ना। यदि आपने आपकी सारी चीज़ों को पहले से, क्योंकि यदि आपको मास्टर डिग्री करना है, मास्टर डिग्री एजुकेशन लाइन में जाना है या तो आपको कोई कॉम्पिटिटिव लाइन में जाना है, तो अपनी कोर्स में आपने मास्टर डिग्री कीजिए, ताकि यहाँ पे आप आपकी कैरियर को बिल्ड कर सकते हैं। आपको लेक्चर बनना है तो आप C S R NET clear करोगे मास्टर डिग्री के साथ साथ, तो आपका मतलब वो प्रोफेसर वगैरह हो सकते हो। यदि आपको बीडी करके टीचर बनना है तो एमएससी करोगे तो उसके बाद बीडी करोगे तो टीचर बन सकते हो। तो यदि आप अपनी ग्रेजुएशन की पढ़ाई के साथ साथ पीजी की तैयारी करना चाहते हो तो यहाँ पर दो चीज़ एट ए टाइम हो जाएगा, आपकी कंसेप्चुअल क्लैरिटी भी आ जाएगा, एंट्रेंस की तैयारी भी हो जाएगा। हम लोग क्या सोचते हैं, हम बीएससी कर रहे हैं मतलब कि सिर्फ बीएससी ही कर रहे हैं, तो इसलिए बीएससी करने के बाद एक बच्चा क्या होता है, मतलब कि इतना कैपेबल नहीं हो सकता है कि कुछ अर्न कर सके। हो सकता है तो आप इतने अच्छे से पढ़ाई कीजिए कि उसके बाद आप खुद ही किसी को पढ़ा सकते हो, कुछ अर्न कर सकते हो, समझ रहे हो ना। तो इसलिए आप तैयारी कीजिए, एक मतलब कि फुल पिक्चर स्ट्रक्चर्ड कोर्स आपको मिल जाएगा, तो ये आप इस मोबाइल नंबर से कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है।
अच्छा, नेक्स्ट हम बात करेंगे वही डाइजेस्टिव सिस्टम्स के बारे में। डाइजेस्टिव सिस्टम की यदि हम बात करेंगे, mammalis के अंदर आपको स्टोमक मतलब कि स्मॉल इंटेस्टाइन जैसे ह्यूमन में हमने पढ़े थे वही चीज़ आ जाएगा। एक बात आता है जो काव वगैरह होते हैं वो रूमिनेंट्स कैटेगरी के अंदर आएंगे, ठीक है ना, रूमिनेंट्स में आएंगे। इनकी जो, जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है rumen, reticulum, omasum and abomasum, ये सीक्वेंस में कभी-कभी पूछा जाता है, याद रखिए। उनके केस में क्या होता है, काव वगैरह वो तो वेजिटेरियन होते हैं, यानी कि सेलुलोज को डाइजेस्ट करेंगे। नॉर्मली सेलुलोज जो होते हैं बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज उसमें पाया जाता है, ठीक है ना, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज पाया जाता है। इनके केस में क्या है ना, बीटा ग्लाइकोसिडिक लिंकेज को तोड़ने के लिए ममाल में ज़्यादातर ये नहीं होता है, मतलब वो एंजाइम्स नहीं होता है। लेकिन फिर काओ वगैरह वो कैसे कर लेते हैं, यानी कि डाइजेस्ट कर, कैसे कर लेते हैं, वो तो ही सिर्फ प्लांट प्रोडक्ट ऊपर के ऊपर डिपेंड रहते हैं। तो उनकी वही रुमेन, जो रुमेन एंड रेटिकुलम चैम्बर के अंदर कुछ बैक्टीरिया एंड कुछ प्रोटोजोन्स होते हैं जो कि मदद करेंगे सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के लिए। समझ में आए ना? उनका खुद का डाइजेस्ट मतलब कि सेलुलोज डाइजेस्टिंग एंजाइम्स नहीं है। जैसे हाँ हम बताएंगे कि रेनिन होता है मिल्क प्रोटीन को डाइजेस्ट करने के लिए, लैक्टेज होता है मिल्क की कार्बोहाइड्रेट, मिल्क के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट है उसको डाइजेस्ट करने के लिए। लेकिन तो इसी तरीके से सेलुलोज को डाइजेस्ट करने के लिए हमारे बॉडी खुद ही कोई एंजाइम सीक्रेट नहीं कर सकता है, वो कोई दूसरे बैक्टीरिया हो गया या प्रोटोजोन हो गया उसकी सहायता लेता है, ठीक है ना। हम लोग जब ग्रेजुएशन कर रहे थे ना तो वहाँ पे एक टॉपिक था कि, कि हम लोग क्या बोलते हैं, काव जो होते हैं वो क्या है, वो मतलब कि वेजिटेरियंस होते हैं, हर्बीवोरस होते हैं। क्या काव हर्बीवोरस होते हैं? ये उनके डाइजेस्टिव सिस्टम्स के अंदर ही तो एक प्रोटोजोन्स होते हैं, ठीक है ना। इस तरीके से आपको डिफाइन करना पड़ेगा, आपको कोई मतलब टॉक देना पड़ेगा। कोई डिबेट के मतलब ऐसा नहीं है कि आप किसी के बारे में अच्छा ही अच्छा ही सिर्फ अच्छा ही ए, मतलब कि बोलोगे, समझ रहे हो ना। कभी भी डिबेट कंपटीशन में आपको बात करनी है तो इसका मतलब नहीं है कि आप सिर्फ और सिर्फ कोई चीज़ की अच्छा ही दिखोगे। हर एक चीज़ की दो पहलू होता है, अच्छाई भी होता है बुराई भी होता है। सिर्फ अच्छा ही बोलना या सिर्फ बुराई बोलना ये तो आप वोमिटिंग कर रहे हो शब्द की, समझ रहे हो ना। हर एक चीज़ की अच्छाई भी होता है बुराई भी होता है, तो आप दो पहलू में जब बात करोगे उसको हम डिबेट कहते हैं। लेकिन ज़्यादातर क्या करते हैं, हाँ हम अच्छाई, जैसे मान लीजिए मोबाइल हो गया, मोबाइल वरदान है या अभिशाप है। अब ये वरदान भी है अभिशाप भी है, वरदान हम क्यों नहीं सोचेंगे, ठीक है ना। तो मतलब कि आप कौन सी चीज़ों को कितना प्रायोरिटी दे रहे हो, मेरे हिसाब से तो वरदान ज़्यादा है, थोड़े बहुत बुराई तो है, लेकिन वरदान ज़्यादा है, ठीक है ना।
तो इसी हिसाब से आपको डिबेट, जब भी डिबेट में आप कम्पीट करोगे ना, तो कुछ आपको इस प्रकार की आपकी जो व्यूज़ है ना ऐसे देना पड़ेगा, ताकि जो जज है वो जज कर सके कि आपकी भी जजमेंटल कैपेसिटी है। ऐसा नहीं है कि आप बस शब्द की वोमिटिंग कर रहे हो, ठीक है ना, ऐसा नहीं उल्टी हो रहा है आपका, वो वो ज़रूरत नहीं है। देखिए तो रुमेन एंड, तो इसलिए आपने इस तरीके से हमने डिबेट एक कॉम्पिट डिबेट कंपटीशन में हमने लिए थे, तो ऐसे आपको बताना पड़ेगा कि ठीक है। अच्छा, इसलिए बोल रही हूँ स्टोरी क्योंकि आपको याद रहे उनकी डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रोटोजोन्स है। जैसे टर्माइट्स में हमने ट्राइकोनिम्फा हमने बात किया था, टर्माइट्स के अंदर है वो सेलुलर डाइजेस्ट कर रहे हैं इसी प्रकार के। अच्छा, टीथ की यदि हम बात करेंगे, जो टीथ होते हैं हेटेरोडोंट होता है। हमारे टीथ, जो सारे टीथ आप देखोगे ना अलग अलग होता है। जैसे फ्रंट में जो इंसीजर होते हैं बड़ा बड़ा साइज़ के होता है, कानाइन थोड़ा इस तरीके से नुकीला होता है, ठीक है ना। यदि आपने मोलार की बात करूँगी कुछ इस तरीके से रहता है मोलार, है ना। अच्छा, मोलार प्रीमोलार जो कि ग्राइंडिंग में हेल्प करेगा, जो कि बेस बना रखता है, तो उनकी शेप दिखने के लिए अलग अलग होता है, तो इसलिए हम इसको हेटेरोडोंट कहते हैं। थेकोडोंट क्यों कहते हैं? क्योंकि जो बोनी सॉकेट के अंदर है ना, बोन से बना हुआ एकदम स्ट्रांग होता है। हम लोगों का थेकोडोंट टाइप की होता है टीथ एंड क्रोकोडाइल की होता है, क्रोकोडाइल है ना। इसलिए आपने सुने होंगे बीच बीच में न्यूज़ आता है ना, आ, मतलब इस रिवर में एक मतलब कि एक औरत नहाने गया था, उसको पकड़ लिया, मार लिया, तो इस तरीके से। तो क्रोकोडाइल भी उनकी टीथ भी बहुत स्ट्रांग होता है, ठीक है ना, बाकी किसी का नहीं है। तो डाईफाइडेंट होते हैं, लाइफ में दो बार आएगा। एक तो मिल्क टीथ होते हैं जो सिक्स महीने से आना शुरू करेगा, बच्चा करीबन डेढ़ साल या दो साल होते होते वो कंप्लीट हो जाएगा। फिर छः साल होने के बाद मिल्क टीथ जो होता है टूट जाता है, फिर परमानेंट टीथ आता है। लेकिन एक बार परमानेंट टीथ टूटने के बाद दोबारा वो नहीं आएगा, ठीक है। तो इसलिए डाईफाइडेंट होता है, दो बार आता है, ठीक है। टंग जो होता है मूवमेंट करता है, टंग की तो बहुत सारे फंक्शंस होता है। एलिमेंट्री कैनाल जो होता है ओपन हुआ है अनस को, हम लोग का दो ओपनिंग होता है, एक तो माउथ होता है, हम खाना उसमें लेते हैं और डाइजेस्ट होने के बाद अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल जो होता है अनस देते हुए बाहर चला जाएगा, ठीक है। तो एलिमेंट्री कैनाल जो होता है, तो यहाँ पे हम बात करेंगे, ठीक है। तो अनस को ओपन हुआ है, लेकिन एक्सेप्शन है जो मोनोट्रीमेटा होता है, यानी कि जो prototheria होते हैं, मोनो मतलब सिंगल, ट्रिमा मतलब जो ये ओपनिंग होता है, उनकी केस में क्लोआ का होता है, उनका एक ही ओपनिंग रहता है, उनमें वही एक्सेप्शन है और वहीं से क्वेश्चन आएगा। गैस्ट्रिक जूस जो होता है मामल के केस में यहाँ पर रेनिन पाया जाता है। कौन सी एंजाइम पाया जाता है? रेनिन। और रेनिन एंजाइम जो होता है वो मिल्क प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में हेल्प करेगा।
और ये डाइजेस्ट यानी कि स्टोमक के अंदर जो जूस निकल रहा है उसमें पाया जाता है। एंड इंटेस्टाइन में जो जूस निकल रहा है उसमें होता है लैक्टेज एंजाइम्स। मिल्क के अंदर जो शुगर है उसको डाइजेस्ट करने के लिए लैक्टेज एंजाइम्स की ज़रूरत होता है। मिल्क के अंदर जो प्रोटीन है उसको डाइजेस्ट करने के लिए आपका रेनिन एंजाइम्स की ज़रूरत होता है। छोटे बच्चे जो होते हैं ना ज़्यादातर, क्योंकि मामाल्स है, मामारी ग्लैंड्स है, तो जो नरिशमेंट है चाहे काउ हो या ह्यूमन हो, तो इनिशियल लाइफ में किसके ऊपर डिपेंड रहता है, फूड आज तो मिल्क। तो इसलिए ये बचपन में वो ज़्यादा रहता है, उम्र बढ़ने के टाइम, टाइम के साथ साथ वो क्या होगा, उनके अमाउंट घट जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम की। रेस्पिरेशन लंग्स के थ्रू होगा और ये जो होता है तो इसलिए हम एयर ब्रीदिंग कहते हैं। लंग्स जो होता है स्पॉन्जी होता है एंड इलास्टिक्स होता है, ठीक है। अच्छा, तो कभी-कभी ऐसे एक आपको सिचुएशंस दे देगा कि मान लीजिए एक हॉस्पिटल था, वहाँ पे एक बच्चा पैदा हुआ, बच्चा पैदा होने के बाद मतलब डॉक्टर बोल रहे हैं कि आफ्टर बाथ, ठीक है ना, पैदा होने के बाद बच्चा का डेथ हुआ, आफ्टर बाथ डेथ हुआ, मतलब कि वो मान लीजिए, मान लीजिए घर वाले बोल रहे हैं कि पैदा होने के बाद डेथ हुआ, डॉक्टर बोल रहे हैं कि पैदा होने से पहले उनका डेथ हो चुका है, मतलब कि बेबी की डेथ हुआ है ना बिफोर बाथ, यानी कि मदर यूट्रस के अंदर उनका डेथ हो गया। तो आप कैसे उसको क्या करोगे, सुलझाओगे कि कब डेथ हुआ है, पैदा होने से पहले या पैदा होने के बाद। पैदा होने से पहले डेथ हुआ है तो ठीक है, पैदा होने के बाद डेथ हो रहा है तो उसका मतलब कि वहाँ पे कुछ देखभाल अच्छे से नहीं हुआ है, आप कुछ ऐसे कंडीशंस हो सकता है। तब कैसे जांच करोगे कि बच्चा का जो पैदा होने के बाद डेथ हुआ है या पैदा होने से पहले डेथ हुआ है। जैसे लंग्स स्पॉन्जी होता है, यदि क्योंकि हर कोई सिस्टम जो होता है ना फंक्शन होना मदर यूट्रस में स्टार्ट हो जाता है। जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम, बच्चा क्या करेगा, जो अम्नियोटिक फ्लूइड्स होता है उसको खा लेता है, मतलब कि पी लेता है, ठीक है, तो वहाँ से हो जाएगा। सारे के सारे system, excretory system, digestive system, वो फंक्शन होना शुरू कर देता है। सिर्फ एक ही सिस्टम जो होता है वो लंग्स है, यानी कि रेस्पिरेटरी सिस्टम आफ्टर बाथ, पैदा होने के बाद वो स्टार्ट होता है। जो पहले रोते हैं ना वही होता है फास्ट सांस लेना। आपने थ्री इडियट्स मूवी देखे होंगे, वहाँ पे बच्चा नहीं रो रहा था तो इसलिए कितना मतलब कि वो क्या हो रहे थे, परेशान हो रहे थे, जो न, क्या था वो आमिर खान, करीना कपूर वगैरह वो, ठीक है ना। तो इसलिए फास्ट रोना होता है, जो बच्चा नहीं रो रहा है इसका मतलब है कि कोई प्रॉब्लम है, ठीक है। अच्छा, तो इसलिए जब एयर आएगा, क्योंकि मदर यूट्रस में जब तक है तब तक वो मदर की प्लासेंटा के थ्रू जो ऑक्सीजन जा रहा है उसमें काम चल रहा है। जब एक बार वो कनेक्शन टूटेगा, यानी कि प्लासेंटा एंड जो, ठीक है ना, मदर एंड बच्चे के बीच में जो कनेक्शन टूटेगा, उसके बाद बच्चे को खुद को रेस्पिरेशन करना पड़ेगा। तो एक बार जब एयर के कांटेक्ट में आएगा, वो जो स्पॉन्जी टिश्यू है ना वो फ्लोट नहीं करेगा, ठीक है ना। लंग्स पोस्टमार्टम के बाद उनके लंग्स ऐसे जो पानी के अंदर डूब जाएगा। यदि बिफोर बर्थ उनका डेथ हुआ है तो स्पंजी रहेगा, कोई एयर नहीं गया है तो ये फ्लोट करेगा, क्या बात समझ में आया ना? स्पॉन्जी है, एयर के कांटेक्ट में नहीं आया है। यदि बिफोर बर्थ डेथ हुआ है तो ये फ्लोट करने लगेगा। यदि आफ्टर बर्थ डेथ हुआ है इसका मतलब है कि थोड़े बहुत तो सांस लिया है, ठीक है, तो लिया है तो एयर है तो इसलिए मतलब कि डूब जाएगा, सिंक करेगा। समझ में आया ना? अच्छा, कुछ इस तरीके से सीन वाला क्वेश्चन आप दे देगा कि आप क्या कर सकते हो। रिब्स मसल्स एंड डायफ्रागम जो होता है प्ले मतलब कि बहुत वाइटल रोल प्ले करते हैं रेस्पिरेशंस में। कैसे होता है हमने तो रेस्पिरेशन वाला चैप्टर में अच्छे से देख रहे थे, आपने नहीं देखा देख लीजिए। तो इस तरीके से हमारे मिडिल मतलब कि स्टर्नम होता है, यहाँ पे इस तरीके से रिब्स पाया जाता है। कितना रिब्स होता है ना, ट्वेल्व पेयर होता है। जो चेस्ट कैविटी एंड एब्डोमेन है ना, बेली वाला जो हिस्सा है, यहाँ पे एक इस तरीके से डोम शेप की एक मस्कुलर स्ट्रक्चर रहता है जिसको हम बोलते हैं diaphragm. Diaphragm crucial role play करता है फॉर द रेस्पिरेशन, क्योंकि डायफ्रागम जब कंट्रैक्ट होगा, डायफ्रागम को आपका फ्रेनिक नर्व जो होता है, फ्रेनिक नर्व याद रखिए, फ्रेनिक नर्व नर्व जो होता है कनेक्टेड रहता है, समझ रहे हो ना। अच्छा, तो डायफ्रागम जब कंट्रैक्ट होगा तो इस तरीके से हो जाएगा। पहले वॉल्यूम इतना था, इस तरीके से स्टेज में था, अभी जब कंट्रैक्ट हो गया वॉल्यूम बढ़ गया, वॉल्यूम बढ़ेगा तो प्रेशर घटेगा, प्रेशर घटेगा तो लो प्रेशर है तो जब जहाँ पर एनवायरनमेंट में हाई प्रेशर है हवा अंदर की ओर आ जाएगा। समझ में आया ना? डायफ्रागम की सिर्फ इस शेप आप देख रहे हो, और उसके साथ साथ यहाँ पर रिब्स में जो मसल्स होता है उनकी भी रोल रहता है, वो डिटेल्स हम रेस्पिरेशंस में देखेंगे। अभी इतना सोचिए, यदि फ्रेनिक नर्व कोई भी मान लीजिए कोई भी एक्सीडेंट हो गया, उनमें से डायफ्रागम में थोड़ा सा पंक्चर होगा, इमीडिएटली वहीं पर डेथ हो जाएगा। मान लीजिए कहीं पे एक्सीडेंट हो गया, यहाँ पे जो रिब्स होता हड्डियाँ होता है वो वहाँ पे पंक्चर हो गया, ठीक है ना, डायफ्रागम में कोई जो प्रेस हो गया तो इमीडिएटली वहीं पर डेथ हो जाएगा, क्योंकि जो प्रेशर की जो मेंटेनेंस है वो डायफ्रागम की वजह से होता है। एंड और एक चीज़ आपने देखे होंगे, सुना होगा, फूड पॉइजनिंग में भी ज़्यादातर आदमी की डेथ होता है। फूड पॉइजनिंग जो बॉटुलिज्म्स होता है, बॉटुलिज्म जो बैक्टीरिया होता है वही फ्रेनिक नर्व को ही मतलब कि पैरालाइज कर देता है, जिस वजह से डायफ्रागम काम नहीं करेगा, डायफ्रागम काम नहीं करेगा तो आदमी सांस नहीं ले पाएगा, तो उनका डेथ हो जाता है, ठीक है। तो बॉटुलिज्म में भी ऐसे ही होता है, यानी कि फूड पॉइजनिंग में, समझ रहे हो ना। अच्छा, तो बाय तो डायफ्रागम जो होता है voluntary and as well as involuntary way में भी आ, मतलब कि कंट्रोल होता है। इनवॉल्यूंटरी जब जब आप सो रहे हो, ऐसा तो कोई याद नहीं दिलाता है ना आपको सांस लेना है, सांस लेना है। और मतलब कि हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम जो होता है ना वो दो वे में रेगुलेट होता है। एक तो ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम अपने आप चलता है, वो जब सांस ले रहे हो, अभी आप मैं मतलब टीचर लेक्चर सुन रहे हो तो आप ऐसे सांस ले रहे हो, अभी मैं बोल रही हूँ आपको लगे हाँ हाँ मैं सांस ले रही हूँ, समझ रहे हो ना। तो इसी प्रकार की जैसे मान लीजिए जो गाना गाते हैं, जो आ, आ करते हैं, तो गाना गा रही हैं तो इसलिए वो जब सांस लेते हैं तो वो कंट्रोल करते हैं, कितने टाइम आ करके एक दो मिनट ऐसे रख लेते हैं, तो इसलिए ये वॉल्यूंटरी होता है। दो में हम कंट्रोल कर सकते हैं, वॉल्यूंटरी एंड इनवॉल्यूंटरी, ठीक है।
सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करेंगे, हार्ट तो ही है, और जो हार्ट होता है फोर चैम्बर्ड होता है। और यहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड एंड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है अलग अलग रहता है। और हार्ट के काम काम जो फंक्शंस होता है जो हम बात करेंगे वो क्या है ना, आपकी ऑक्सीजनेटेड ब्लड को सप्लाई करता है। तो यहाँ पे कोई क्रोनोस ट्रंकोस आर्टेरिकस वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगा। एंड ब्लड की यदि हम बात करेंगे, जो rbc होता है बाइकनकेव होता है, यहाँ पे न्यूक्लियस आपको देखने को नहीं मिलेगा। ऐसे एक्सेप्शंस तो है, कैमल एंड लामा की यदि हम बात करेंगे, दोनों की ओवल rbc होता है, है ना। rbc के अंदर न्यूक्लियस नहीं होता है। rbc के अंदर आपको बहुत सारे ऑर्गेनल दिखने को नहीं मिलेगा, न्यूक्लियस नहीं होता है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम में क्या होगा, न्यूक्लियस नहीं होता है खुद ही बता देगा, उसके अलावा और क्या नहीं होता है, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता है, याद रखिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि rbc के अंदर ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्टेशन है ना ज़रूरी है, जितना ज़्यादा ऑक्सीजन जा सक मतलब कि जा पाएगा तो उतना अच्छा रहेगा। इसलिए बॉडी मतलब कि गॉड ने जैसे बनाया है ना, उन्होंने सारे चीज़ को डिलीट कर लिया ताकि ज़्यादा ऑक्सीजन यहाँ पे ट्रांसपोर्ट हो सके। mammals पूरा का पूरा animal kingdom के अंदर हम बात करेंगे, mammals की सबसे smallest rbc की साइज सबसे स्मॉलेस्ट होता है, याद रखिए एम्फीबिया की सबसे लार्जेस्ट होता है। फिर मामाल में से, मामाल के अंदर यदि हम कंपैरिजन करेंगे, एलिफेंट की सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट होता है, मॉस्किटियर जो होता है, ठीक है, उनकी सबसे स्मॉलेस्ट होता है। एम्फीबियंस have largest rbc रहता है, मामाल की smallest. rbc productions कहाँ पे होता है ना, बोन मैरो के अंदर होता है। फीटल लाइफ जब मदर यूट्रस के अंदर है, है ना, तो उस टाइम पे rbc प्रोडक्ट पहले तो बोन मैरो में, योक सैक में होगा, उसके बाद लीवर में होगा। अर्ली लाइफ में बोन मैरो योक सैक में होता है, उसके बाद लीवर में होता है। पैदा होने के बाद वो बोन मैरो को हो जाएगा एरिथ्रोपोएसिस, यानी कि rbc डब्ल्यूबीसी प्लेटलेट बनना जो है ना, rbc बनना प्रोसेस को हम एरिथ्रोपोएसिस कहते हैं। पूरा का पूरा ब्लड सेल्स बनना प्रोसेस को हम हेमाटोपोइटिस पोएसिस कहते हैं। हेमाटोपोएसिस, हेमाटोपोएसिस बोलेंगे तो rbc होगा, डब्ल्यूबीसी होगा, प्लेटलेट होगा, लेकिन सिर्फ एरिथ्रोपोएसिस बोल रहे हैं तो इसका मतलब है कि rbc बनना प्रोसेस को, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम्स की बात करेंगे तो है क्या ना, किडनी है, ठीक है ना, दो किडनी प्रेजेंट होता है। एंड यू, यूरिया जो होता है ना, तो यूरिया जो होता है नाइट्रोजनस वेस्टेज होता है। किडनी की दो फंक्शंस होता है, एक तो यूरिया को निकालेगा, दूसरा होता है ऑस्मो रेगुलेशन, यानी कि बॉडी के अंदर कितना वाटर इलेक्ट्रोलाइट रहेगा उसको भी बैलेंस करता है, कितना कैल्शियम रहेगा, कितना सोडियम्स रहेगा, ज़्यादा है तो है ना, या लेस ज़्यादा है तो उसको निकाल देगा, ठीक है ना, इस तरीके से वो मेंटेन करता है। नर्वस सिस्टम यदि बात करेंगे, सबसे मतलब कि हाईली डेवलप है, क्योंकि हमारे जो mammals के कैटेगरी के अंदर तो ह्यूमन आएगा, उनकी जो है ना ब्रेन तो हाईली डेवलप है। यहाँ पर कॉर्पस कैलोजम जो होता है, ब्रेन जो होता है दो पार्ट में डिवाइड हुआ है, right half left half, again दो पार्ट जो होता है फिर ज्वाइन हुआ है कॉर्पस कैलोजम में। एक्सेप्शंस है, याद रखिए।
कॉर्पस कैलोजम जो होता है prototheria में एब्सेंट होता है, ठीक है ना। prototheria के अंदर आपको मामरी ग्लैंड दिख रहा है तो इसलिए mammalis, तो वो जो होते हैं ना वो रेप्टाइल्स की Characteristics ज़्यादा उसके पास रहता है, लेकिन मामरी ग्लैंड है तो इसलिए हम उसको मामल के अंदर डालेंगे, ठीक है। Twelve pair of cranial nerves होता है। Twelve pair of cranial nerve की नाम आपको एंट्रेंस पॉइंट व्यू से याद रखना है। तो अपने ओ क्यू टी स्क्वायर आफा है ना, जी भी एस एच याद रखिए, ये आपका ट्वेल्व पेयर हो जाएगा। ओ क्यू मतलब कि तीन बार ओ रहेगा, ऑल्फैक्टोरी, ऑप्टिक, ऑक्यूलोमोटर, फिर दो बार टी रहेगा, ट्रोक्लियर, ट्राइजेमिनल, आफा जी, आफा G B S, abducens, facial, auditory, glossopharyngeal, vagus, spinal accessory, hypoglossals, ठीक है ना। ये होता है निमोनिक्स। आप कौन सी सेंसोरी है, कौन सी मोटर है, ये उसको याद रखने के लिए, और कौन सी मिक्स्ड है। Some says money matters, my mother says big books matter, ठीक है ना। तो सम सेज ये जो है ना, ये आपने ऐसे याद रखिए कि सेंसोरी है, मनी मैटर्स मतलब मिक्स्ड है, है ना। अच्छा, इस तरीके से आपने सेंसोरी मोटर भी याद रख सकते हो, क्योंकि कभी-कभी आपको पूछा जाता है कि टेंथ क्रैनियल नर्व कौन है, तो वैगस जो होता है वो टेंथ क्रैनियल नर्व होता है, ठीक है ना। आपको ऐसे याद रखना है, ये निमोनिक्स है O Q T square आफा जी भी एस एच, हम जब पढ़ रहे थे हमारे टीचर उसको बताए थे, ठीक है। तो देखिए ये आपको एक मैथ के फार्मूला जैसे याद रखना है, O O Q T square आफा जी बी एस, आफा जैसे है ना, कोई ऐसे आँख में चोट लगने के बाद है ना ऐसे करते हैं आफा आफा, तो वही आफा याद रखिए, जी बी एस एच याद रखिए, ठीक है। अच्छा, फिर हम बात करेंगे नर्वस सिस्टम्स, तो ये हो गया, ठीक है, ट्वेल्व पेयर क्रैनियल नर्व रहता है। नेक्स्ट बात करेंगे सेंसरी ऑर्गन, आई है, ईयर है, तो सेंसरी ऑर्गन है, मूवेबल आईलेट्स हमारे होता है, और ईयर के तीन हिस्सा होता है, internal, middle and organ of Corti होता है जो कि बॉडी बैलेंस में हेल्प करेगा, ठीक है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम्स की यदि हम बात करेंगे, यहाँ पर सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म देखने को मिलेगा, यानी कि आप दिख कर बता सकते हो कि ये मेल है एंड फीमेल है, एक्सटर्नल कैरेक्टर से ऑब्वियसली हम पता लगा सकते हैं, जैसे मोर मोरनी, सी सेरेनी, तो उसके केस में आप पता लगा सकते हो, ठीक है, ह्यूमन में आप देख सकते हो। टेस्टिस जो होता है ये एक्स्ट्रा एब्डोमिनल रहता है, यानी कि एब्डोमेन के अंदर ना होके स्क्रोटल सैक के अंदर होता है। क्यों? क्योंकि स्पर्म की प्रोडक्शन, स्पर्म की स्टोरेज है ना, स्पर्म की मैचुरेशन के लिए बॉडी टेम्परेचर से लेस टेम्परेचर चाहिए, इसलिए स्क्रोटल सैक के अंदर ये सारे चीज़ें मौजूद है, वो प्रेजेंट होता है। ओवरीज आर intra abdominal रहता है, ओवरी intra abdominal रहता है। और एक चीज़ ध्यान दीजिए, सारे मामल prototheria में आपको intra abdominal देखने को नहीं, मतलब कि दिखने को मिलेगा, एक्स्ट्रा एब्डोमिनल नहीं है। प्रोटोथेरियंस एंड सिटासियंस, सिटासियंस मतलब कि पानी के रहने, पानी के अंदर रहने वाले mammalis. एंड फीमेल की बात करेंगे, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होता है ये आपका जो प्राइमेट्स mammalis के अंदर देखने को मिलेगा, यानी कि एप्स है ना, monkey and human, human female, उसके अंदर देखने को मिलेगा। नॉन प्राइमेट के अंदर आपको ईस्ट्रोसाइकिल देखने को मिलेगा। ईस्ट्रोसाइकिल्स क्या होता है, जिसको हम पीरियड ऑफ हीट कहते हैं, पीरियड ऑफ हीट, ठीक है ना। पीरियड ऑफ हीट क्या होता है, एक टाइम पे, ठीक है ना, सिर्फ सालों की एक ही टाइम पे बॉडी की टेम्परेचर ज़्यादा रहता है जब वो ओवुलेशंस होता है, ठीक है, और किसी टाइम पे नहीं रहता है। और वही टाइम पे फीमेल अलाउ करते हैं, करता है फॉर द सेक्सुअल इंटरकोर्स, ठीक है ना। अच्छा, तो ये ईस्ट्रोसाइकिल हो गया। ईस्ट्रोसाइकिल्स में जो यूट्रस की एंडोमेट्रियम लेयर होता है ये ब्रेक नहीं होता है, मतलब ब्रेक होके जैसे फीमेल के केस में क्या होता है, ह्यूमन फीमेल मेंस्ट्रुअल साइकिल के केस में एंडोमेट्रियम लेयर ब्रेक होके बाहर आ जाता है वजाइना देके, जिसको हम मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग फेज भी कहते हैं। लेकिन इनके केस में वो नहीं होता है, जो एंडोमेट्रियम लेयर होता है बॉडी में ऑब्जर्व हो जाता है, ठीक है ना। Menstrual cycle over the oestrus cycle होना भी इवोल्यूशनरी बहुत सिग्निफिकेंट होता है, क्योंकि मेंस्ट्रुअल साइकिल होने की वजह से जो सेक्सुअल इंटरकोर्स की और जो होता है हर मतलब कि एवरी टाइम रहता है, क्योंकि पीरियोडिक हिट और ईस्ट्रस साइकिल जो होता है एल, ए, साल में एक बार होगा। आपने देखे होंगे जो काव वगैरह होते हैं ना, मान लीजिए कहीं आपने देखा हो तो क्या होता है, जब तक वो मिल्क मतलब कि फीडिंग कर रहा है उनका बच्चा को, है ना, काफ जो होता है उस टाइम पे और दूसरा दूसरे टाइम से वो कंसीव नहीं करेगा। एक बार वो साइकिल उनकी कंप्लीट होगा, मतलब जितने दिन मिल्क देना है उसके बाद नेक्स्ट पीरियड चलता है, फिर वो प्रेगनेंसी हो जाता है, फिर दोबारा बच्चा पैदा करता है। तो इसलिए एक ही एक ही टाइम पे वो रहता है। लेकिन ह्यूमन के केस में क्या होता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल होने की वजह से जो सेक्सुअल अर्ज होता है वो मेंटेन रहता है, जिस वजह से क्या होगा ना फैमिली एक बॉन्डिंग बन सकता है, है ना। अच्छा, फिर बात करेंगे फर्टिलाइजेशंस की। फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर हो रहा है, फीमेल बॉडी के अंदर, जिसको हम इंटरनल फर्टिलाइजेशंस कहेंगे। उनकी जो एग होता है बहुत लेस योक पाया जाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्लासेंटा एक चीज़ बनता है, ठीक है ना। मदर और बच्चे के जो जो डेवलपमेंट के लिए जो चीज़ें हैं वो डायरेक्टली यहाँ पे जा सकता है, तो इसलिए एलेसिथल या माइक्रोलेसिथल एग भी हम कह सकते हैं। मामाल जो होते हैं विविपारस होते हैं, एक्सेप्शंस वही prototheria आ जाएंगे, ठीक है ना। Platypus and spiny ant earter prototheria के एग्जाम्पल्स होता है। डेवलपमेंट की यदि हम बात करेंगे यूट्रस के अंदर होता है डेवलपमेंट एंड फीटो मैटरनल जो कनेक्शंस रहता है, प्लासेंटा वही प्रेजेंट रहता है, जिस वजह से होता है। एंड यहाँ पर आपको extra embryonic membrane, amnion, allantois, chorion and yolk sac ये भी देखने को मिलेगा, ठीक है। अच्छा, और लैक्टेशंस के थ्रू, मामारी ग्लैंड के थ्रू लैक्टेशंस होता है, जिस वजह से उनके डेवलपमेंट होता है। नेक्स्ट बात करेंगे कनेक्टिंग उनकी Classifications के बारे में। देखिए जब भी आपको क्वेश्चंस में आएगा describe the general characteristics of the mammal along with the classification, तो आपने बस इस तरीके से आउटलाइन क्लासिफिकेशन आपको देना है। यदि आपको मान लीजिए सिर्फ और सिर्फ Classifications ऐसे आएगा कि क्लासीफाई द मामल, ठीक है ना, तो इसलिए क्या करोगे, आपको सारे चीज़ें डिटेल्स में लिखना पड़ेगा, नहीं तो देखिए मामल क्या है, क्लास है, class Mammalia, ठीक है ना, हमने देखा था। class Mammalia की दो सब क्लासेस है, एक तो prototheria है और एक दूसरा होता है थेरिया, ठीक है ना। अच्छा, prototheria जो होते हैं उनमें एक ही ऑर्डर होता है मोनोट्रेमाटा। prototheria के अंदर एक ही ऑर्डर है मोनोट्रेमाटा। मोनो का मतलब है कि सिंगल एंड ट्रेमाटा का मतलब है कि ओपनिंग। एंड ये जो prototheria थेरिया हम बोल रहे हैं वो प्लासेंटा के बेसिस में हो रहा है, ठीक है। अच्छा, तो मोनोट्रेमाटा होता है सिंगल ओपनिंग, जिसमें हमने स्पाइनी आंट ईटर है ना, spiny ant eater and echidna, ये सारे हमने देख लिया, ठीक है। और उसको ही माना जाता है कि connecting link between reptiles and mammals, ठीक है ना। इवोल्यूशन की पहलू कुछ ऐसे गया है, रेप्टाइल से एप्स बनी यानी कि बर्ड्स बनी एंड रेप्टाइल से ही मामाल्स बनी। ऐसा नहीं है कि रेप्टाइल से एप्स बना, एप्स से मामाल बना, नहीं, ठीक है, रेप्टाइल से मामाल्स बनी। सो देखिए, सो थेरिया की यदि हम बात करेंगे, थेरिया में दो इंफ्रा क्लास आएगा। ये तो सब क्लास हो गया थेरिया। थेरिया क्या है, एक सब क्लास है। थेरिया सब क्लास के अंदर दो इंफ्रा क्लास आएगा, एक metatheria एक यूथेरिया, ठीक है ना। जो metatheria आप देख रहे हो, ठीक है ना, ये जो metatheria, metatheria के अंदर एक ही ऑर्डर आएगा जो मार्सुपियंस होते हैं, यानी कि जो कंगारू वगैरह रहते हैं ना, आपने ऑस्ट्रेलिया में देखा होगा, वो उसमें आ जाएंगे। एंड यूथेरिया के अंदर आपको सिक्सटीन ऑर्डर आएंगे। सिक्सटीन ऑर्डर के नाम यहाँ पे दे रखा है, आप उसको देख लीजिए। उनमें से कुछ चीज़ों को आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा, ताकि क्योंकि इतना तो याद रखना है। इंसेक्टिवरा जो ऐसा, ऐसा मामल है जो कि सिर्फ इंसेक्ट को कंज्यूम कर रहे हैं। चिरप्टेरा जिसमें आपका चंगादल आ जाएंगे, बैट, ठीक ना। डर्मेप्टेरा, एडेंटिया, तो ट्यूबलेडेंटिया ट्यूब जैसे होता है। रोडेंटिया इसमें रैट वगैरह आ जाएंगे, है ना। अच्छा, लोगोमॉर्फा, सिटासिया जो वाटर वाला है ना, वाटर में रहने वाले जो मामाल्स डॉल्फिन वगैरह होते हैं वो आ जाएंगे। साइरेना, कार्निवोरा, टाइगर, टाइगर वगैरह है ना, टाइगर लायन वगैरह आ जाएंगे, कार्निवोरस कैटेगरी जो कि मांसाहारी होते हैं, है ना। हायरासिडा, प्रोबोसिडिया, प्रोबोसिडिया में आपका एलिफेंट आ जाएगा, उनके पास प्रोबोसिस है, ट्रंक है। पेरिसोडैक्टिलिया, आर्कियोडैक्टिलिया, प्राइमेट, प्राइमेट में मामाल्स आ जाएंगे। कुछ नाम जो होता है आपको थोड़े बहुत याद रखनी है, ताकि लगता है मतलब कि जो याद रखना मुश्किल है तो फिर भी हमको लिखना है। ये जितना है ना prototheria, metatheria, यूथेरिया, उसके बारे में आपको डिटेल्स लिखना है। ये ऑर्डर आपको चलेगा, ठीक है ना, इतना लिखोगे तो चलेगा, ठीक है। देखिए prototheria, prototheria जो होता है कनेक्टिंग लिंक बिटवीन किसके पास, रेप्टाइल एंड मामाल के बीच में। प्रिमिटिव एग लेइंग ओविपारस, ये ऐसा मामाल है जो कि एग अंडा देता है, उसको मोनोट्रेमेट हम कहते हैं क्योंकि सिंगल ओपनिंग रहता है क्लोआका। क्लोआका का मतलब होता है कि एक ही ओपनिंग के थ्रू एग आएगा, वही अनडाइजेस्टेड फूड मटेरियल आएगा, यूरिन आएगा, है ना।
ईयर पिन्ना एंड टीथ उनके केस में एब्सेंट रहता है। कॉर्पोस कैलोजम यानी कि ब्रेन की दो साइड्स को ज्वाइन करने के लिए जो हिस्सा होता है वो भी उनके केस में क्या है, एब्सेंट है। मामारी ग्लैंड विदाउट निपल, यहाँ पर मामारी ग्लैंड तो होता है लेकिन जो टिटिंग होता है ना यहाँ पर निपल एब्सेंट होता है, ठीक है ना। अच्छा, तो उनके केस में क्या होता है, गायनाकोमास्टिया। उनकी अदर मामाल में क्या होता है, फीमेल के केस में आपको, ठीक है ना, फंक्शनल मामारी ग्लैंड देखने को मिलेगा, लेकिन मेल में नहीं है। इनके केस में मेल में भी आपको फंक्शनल मामारी ग्लैंड देखने को मिलेगा, इसलिए हम मेल जो होता है गायनाकोमास्टिया शो करता है। ऑर्निथोरिंकस जिसको हम डॉग बिल प्लेटिपस कहते हैं, टाकाइग्लॉसस जिसको हम एकाइडिना या स्पाइनी आंट ईटर, वो स्पाइनी वो आंट खाता है तो इसलिए आंट ईटर हम कहते हैं। फिर बात करेंगे metatheria जिसमें कंगारू वगैरह आ जाएंगे, मार्सुपियंस होते हैं, उनका गैस्टेशनल पीरियड बहुत कम दिन होता है, लेकिन यूट्रस के अंदर मतलब कि 10 से 14 दिन इतना रहेंगे, है ना। तो लेकिन एक बार डेवलपमेंट होने के बाद उनका जो बच्चा होता है ना कंगारू का, हनी भी जैसे इतना छोटा होकर पैदा होगा, उसके बाद वही पाउच के अंदर रहता है, ठीक है, रहता है, वहीं पे लैक्टेशंस वगैरह होगा, वहाँ पे डेवलपमेंट होता है, ठीक है ना। लैक्टेशनल पीरियड बहुत ज़्यादा रहता है, लेकिन गैस्टेशनल पीरियड यानी कि यूट्रस के अंदर बहुत लेस दिन रहता है। कंगारू हो गया, ऑप्सम हो गया, उसके अंदर आ जाएगा। फिर बात करेंगे metatheria के बाद यूथेरिया, ठीक है ना, हो गया। तो prototheria हमने देखा, थेरिया के अंदर metatheria एंड यूथेरिया आ रही है, ठीक है। अच्छा, अब देखेंगे यूथेरिया। यू मतलब true therian, true placental mammals हम जिसको कहते हैं। गेस्टेशनल पीरियड उनका लॉन्ग होता है। ह्यूमन हम लोग जो हो गए आगे नाइन मंथ टेन डेज होता है, यानी कि टू सेवेंटी से टू एट्टी डेज की गेस्टेशनल पीरियड होता है। टेन मंथ टेन डेज वो तो मतलब कि सिनेमा वाली बात होता है, नाइन मंथ टेन डेज होता है, ठीक है। So primate, human, ape, monkey ये सारे आ जाएंगे। उनके अंदर जो ही हमने देखा कि पेरिसोडैक्टिलिया में हॉर्स, जेब्रा, है ना, एक्टिनोडैक्टिलिया कैमल, जिराफ हो जाएंगे। प्रोबोसिडिया में आपका एलिफेंट आ जाएगा। रोडेंटिया में आपका, ठीक है ना, रोडेंटिया में आपका रैट आ जाएगा। इस तरीके से आपने ये चीज़ें लिख सकते हो। बस आपको एक एक एग्जाम्पल करके ऐसे लिख सकते हो। ये हो गया आपका Classifications के बारे में। आई होप आपको वीडियो अच्छे से समझ में आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। यदि आपको सब्सक्रिप्शन लेना है तो कांटेक्ट कर सकते हो। Thank you.